हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है लोकेश ढाका और मैं आपका स्वागत करता हूं O2IAS Academy के यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं geography of haryana का वही सेक्शन जो हमने लास्ट छोड़ा हुआ है। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि हरियाणा में इंपॉर्टेंट माउंटेन्स कौन सी हैं, इंपॉर्टेंट नदियां कौन सी हैं, नहरें कौन सी हैं और पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के बारे में डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगले सेक्शन के बारे में। तो geography of haryana को शुरू करते हैं। इस लेक्चर से जुड़ी पीडीएफ यदि आप चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel के माध्यम से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यदि आप अपनी तैयारी घर बैठे करना चाहते हैं तो आप हमारी app O2IAS Academy की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। इसके ऊपर बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं जो आप परचेज कर सकते हैं और कुछ फ्री कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। इस सेक्शन में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले हरियाणा की भौगोलिक संरचना, फिजियोग्राफी ऑफ हरियाणा। इसके बाद हम हरियाणा की जलवायु के बारे में बात करेंगे, क्लाइमेट ऑफ हरियाणा। इसके बाद हम बात करेंगे हरियाणा में कौन सी इंपॉर्टेंट ऋतुएं, मेन सीजन्स ऑफ हरियाणा कौन से हैं। और अगला जो जिला हमारा है जिसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है अम्बाला। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात है कि हरियाणा को भौगोलिक आधार पे मेनली पांच हिस्सों में बांटा जाता है। पांच अलग अलग तरीके की आकृतियां देखा जा सकती है हरियाणा के अंदर, वे कौन सी कौन सी हैं। सबसे पहले हम देखेंगे हरियाणा में शिवालिक की जो पहाड़ियां हैं उस हिस्से के अंतर्गत कैसे भौगोलिक संरचना पाई जाती है। उसके बाद हम देखेंगे जैसे पर्वत है, ये हो गया पर्वत, तो पर्वत से ही निकलते ही होता है फुट हिल, गिरीपाद भी कह देते हैं, मतलब गिरी मतलब पर्वत होता है, पाद मतलब पैर होते हैं, तो गिरी मतलब पर्वतों के पैर। और पीडमोंट भी कह देते हैं, जैसे उसी के लिए एक वर्ड यूज किया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं एलुवियल प्लेन्स, जलोढ़क मैदान या कछार का मैदान कहते हैं। काफी बड़ा मैदान है जो हरियाणा के सबसे बड़े हिस्से फैला हुआ है। घग्गर और यमुना नदी हमने देखी थी। अब देखो यमुना नदी और घग्गर नदी का जो एरिया आपको पता चल गया कि वो कहाँ से बह रही है, तो आपको आराम से अंदाजा आ जाएगा कि अच्छा यहाँ से ये चीज कनेक्ट हो रही है, उस चीज को आप आराम से समझ पाएंगे। और उनको बांगर, खादर, नैली, बेट के नाम से जाना जाता है, वो क्या होते हैं वो सब समझने वाले हैं। इसके बाद हम देखने वाले हैं बागड़, जो भिवानी बागड़ है वो पूरे भारतवर्ष में फेमस है। तो उसके ऊपर को बहुत सारे जो रेत के टीले हैं, मैदान हैं, वे सब चीजें देखेंगे। वहां पे ताल वगैरह पाए जाते हैं, वो सब कहाँ हैं। इसके बाद अरावली पर्वत की आउटलायर्स, माउंटेन्स में हमने अरावली और शिवालिक वैसे देखे हुए हैं, पर इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे कि ये यहाँ पे किस तरीके से स्टैंड कर रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा जो पर्वत है जिसका नाम है शिवालिक, तो शिवालिक पर्वत है, इसकी चार मेन श्रृंखलाएं हैं जो हरियाणा के अंदर पड़ती हैं। पहली जो श्रृंखला है उसको कहते हैं चंडीगढ़ शिवालिक हिल ट्रैक्ट।
दूसरी श्रृंखला को कहते हैं मोरनी हिल, देखो इसी के ऊपर वो क्रो नाम की चोटी पाई जाती है। इसके बाद एक कालेसर नाम का नेशनल पार्क भी है हरियाणा के अंदर, और कालेसर नाम की एक हिल ट्रैक्ट भी है, उसी के नाम से नाम पड़ा हुआ है। साथ ही पिंजोर नाम का एक दून भी हरियाणा में पाया जाता है। तो शिवालिक जो है पूरा अगर भारत की बात करें तो हिमालय पर्वत की चार मेन श्रेणियां पाई जाती हैं, ट्रांस हिमालय, ठीक है, उसके बाद ग्रेट हिमालय, उसके बाद मध्य हिमालय और शिवालिक रेंज। तो शिवालिक रेंज का जो विस्तार है वो हरियाणा के अंदर होता है। हरियाणा में शिवालिक की चार मेन ब्रांचेज हैं। इसके बाद ये कहाँ कहाँ है, तो मेनली तो पंचकुला और यमुनानगर के अंदर है, इसका थोड़ा बहुत हिस्सा, एक दो परसेंट हिस्सा ही अम्बाला के अंदर पड़ता है। माउंट करो इसकी सबसे ऊंची चोटी हमने पहले भी देख ली है। दूसरी जो चीज है वो है foot hill zone, piedmont plains, जो मतलब पर्वतों के जो पैर होते हैं, जब पर्वत से नदी निकलती है तो उसको बहुत सारी जगह बाबर का एरिया भी कह देते हैं, और बाबर के साथ इसको पीडमोंट भी कहा जाता है। ये शब्द आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी में भी आपने कहीं ना कहीं सुना होगा। यहाँ पे पाए जाते हैं जलोढ़ के पंख, मतलब एक आकृति होती है जलोढ़ पंख बनाती है नदियां, बहता हुआ पानी बनाता है, तो जलोढ़ के पंख कहाँ पे पाए जाते हैं। साथ ही यहाँ पे बड़े बड़े खड्डे, अब जैसे पहाड़ से जब पानी नीचे गिरता है तो काफी जो मृदा है उसको अपरदित कर देता है, इरोजन हो जाता है, ठीक है, सोइल इरोजन होता है। उस इरोजन में काफी होने की वजह से जब वहां से मृदा निकल जाती है तो वहां पे काफी बड़ा खड्डा बन जाता है। उन खड्डों को इस एरिया में चो के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। इसके बाद जलोढ़ के मैदान या कछार के मैदान या एलुवियल प्लेन्स कह सकते हैं, जो घग्गर यमुना नदी बनाती है, ये हरियाणा का सबसे फर्टाइल एरिया है। इसको मैप में देखें कहाँ है। फ्लड प्लेन्स जैसे क्या है, जब नदी बह रही है, मान लो ये है पर्वत, ठीक है, पर्वत से नदी निकली, नदी निकलने के बाद पर्वत के बहुत सारे पत्थरों को, चीजों को नदी अपने इस एरिया में जमा कर देती है, इसको कह देते हैं भाबर। थोड़ा सा समझ लेते हैं क्योंकि वर्ड बहुत सारे आने वाले हैं इनसे रिलेटेड। भाबर कह देते हैं। इसके बाद नदी क्या है, इन, इन पर्वतों को, इन पत्थरों को छोड़ के निकलती है, जिस एरिया को कहते हैं तराई, तराई का एरिया, ठीक है, जैसे कहते थे हिमालय की तराई में ऐसा हुआ, तराई का मतलब है जब नदी अभी पर्वत से जस्ट निकली है। इसके बाद आप देखेंगे तराई के बाद जैसे मान लो नदी कई बार ओवरफ्लो हो जाती है बारिश में, अब नदी मान लो ओवरफ्लो होगी, ओवरफ्लो हुई तो नदी का ये एरिया यहाँ पे बाढ़ की वजह से भर गया पानी, इस एरिया को कहते हैं, यहाँ पे नदी ने बिल्कुल ताजा फ्रेश मिट्टी ला के डाली है, इस मिट्टी को कह देते हैं खद्दर। तो नई जलोढ़क मिट्टी को क्या कहते हैं, जल मतलब पानी, जलोढ़क मतलब पानी द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी, जलोढ़क एलुवियम सोइल भी कह देते हैं। तो इस मिट्टी को कहते हैं खादर। तो ये जो खादर जो है, यमुना नदी जो जलोढ़ का मैदान बनाती है उसको खादर के नाम से जाना जाता है। तो जलोढ़ के मैदान खादर है, बेसिकली नई जलोढ़क मिट्टी को भी खादर ही कहते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट है, सोइल्स ऑफ इंडिया पढ़ेंगे तो आप वहां पे भी समझेंगे, वर्ल्ड सोइल्स में भी ये सब चीजें जिक्र में आती हैं। घग्गर नदी अगर ऐसे ही जो जलोढ़ का मैदान बनाती है, जलोढ़ मतलब जैसे एग्जांपल के लिए जब नदी ओवरफ्लो हुई, फ्लड हो गया, मतलब बाढ़ होगी, तो बाढ़ के बाद जो रेत नदी ने छोड़ा उस रेत के एरिया को, उस मैदान को कह देते हैं। तो फ्लड प्लेन को घग्गर नदी के लिए कहते हैं नाली। मारकंडा नदी अगर ऐसा करती है तो उसको कहते हैं बेट। ये आपको ध्यान रखना है। और क्या था, जैसे आज तो नदी बह रही है भाई, अब पहले नदी वहीं पे थोड़ी बहती थी, पहले नदी काफी दूर बहती थी और नदी ने वहां पे भी बहुत बड़ी मात्रा में कंकर पत्थर वगैरह लाके डाले हुए हैं और मिट्टी डाली हुई। उस पुरानी मिट्टी को बांगर के नाम से जाना जाता है। तो बांगर जो है वो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है जिसके अंदर बहुत सारे कंकर पत्थर भी पाए जाते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। हरियाणा को अगला जो चीज है वो है हरियाणा के बागड़ के ड्यून्स, या मतलब एक तरीके से कह सकते हैं बागड़ के अंदर बहुत बड़े बड़े मतलब रेत के टीले हैं, ठीक है। उन टीलों को भिवानी बागड़ के नाम से जाना जाता है इस एरिया को। साथ में ये टीलों के लिए फेमस है। इसके बाद इसका जो विस्तार है वो सिरसा, हिसार, भिवानी और चरखी दादरी नाम के जिलों में विस्तारित है। ये आपसे पूछा जा सकता है कि भिवानी बागड़ का जो विस्तार है वो कहां पर नहीं है, टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। भारत में थार मरुस्थल काफी प्रसिद्ध मरुस्थल है। उस मरुस्थल का 11% हिस्सा जो है वो हरियाणा के अंतर्गत आता है। अरावली जो पर्वत है, अरावली पर्वत के बारे में अगर बात करें तो अरावली पर्वत आपको पता है महेंद्रगढ़, रिवाड़ी, पलवल, नूह, फरीदाबाद, चरखी दादरी वगैरह जिलों में फैला हुआ है। इसकी सबसे ऊंची चोटी हमने देख ली थी, कुलताजपुर नाम का गांव है, वहां पे है डोसी की पहाड़ियां, ये भी कहाँ पे पड़ती हैं, महेंद्रगढ़ नाम के डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ती हैं। इसके बाद अगर टोपोग्राफिकल डिवीजन किया जाए तो देखो ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा पड़ गया शिवालिक, यहाँ पे शिवालिक के अलग अलग ब्रांचेज हैं। इसके बाद शिवालिक के बाद ये जो हिस्सा पड़ गया, इस हिस्से को कहते हैं पीडमोंट प्लेन्स, ठीक है, मतलब गिरीपाद का मैदान कह सकते हैं। यहीं पर जलोढ़ पंख वगैरह और चो वगैरह पाए जाएंगे। इसके बाद यहाँ से नदी बहेगी घग्गर नदी, और यहाँ से नदी बही यमुना नदी। तो इन्होंने पहले ला के जो रेत डाला होगा इस एरिया को कहते हैं जलोढ़ के मैदान या फिर कछार का मैदान कह सकते हैं। कई बार हिंदी में कछार वर्ड इस्तेमाल किया जाता है जलोढ़ के लिए, नई मिट्टी के लिए। अगर ये यमुना नदी है तो यमुना नदी जैसे ये पानीपत है, सोनीपत है, इस एरिया के आसपास काफी बड़ी मात्रा में मतलब यमुना नदी ने एक तरीके से कह सकते हैं बाढ़ लेके आई थी, उस एरिया को कहते हैं खादर। ऐसे ही घग्गर नदी के एरिया को कहते हैं नाली, ठीक है। ऐसे ही मारकंडा नदी का जो बाढ़ का एरिया है उसको कहते हैं बेट। तो ये आपको याद रखना है। ये जो एरिया है इसको मतलब बांगर के नाम से भी जाना जाता है कि बांगर नाम की मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है जनरली, वो ध्यान रखना है। पुरानी जलोढ़क मिट्टी को बांगर कहते हैं। इसके बाद यहाँ पे जब आप देखेंगे तो सिरसा, हिसार, भिवानी, इस एरिया में चरखी दादरी वगैरह तक, यहाँ तक जो है थार मरुस्थल भी विस्तारित है और बड़ी मात्रा में रेत के टीले पाए जाते हैं।
काफी ऊंचे ऊंचे टीले हो जाते हैं ये। इसके बाद यहाँ पे जब आप देखेंगे तो ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा है अरावली पर्वत का। तो ये हरियाणा जो है वो टोटल फैला हुआ है, अलग अलग पांच हिस्सों में इसको बांटा जा सकता है। हरियाणा में जो क्लाइमेट है, हरियाणा की जलवायु कैसी है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखो हरियाणा की जलवायु को एक आदमी थे जिनका नाम था व्लादिमीर कोपेन, डॉक्टर व्लादिमीर कोपेन थे जर्मनी के। उन्होंने जलवायु का जो मतलब वर्गीकरण किया हुआ है, क्लासिफिकेशन किया हुआ है, उसमें हरियाणा की जलवायु को दो हिस्सों में बांटा हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हरियाणा की जलवायु को व्लादिमीर कोपेन के हिसाब से कितने भागों में बांटते हैं, तो दो भागों में। एक जो हिस्सा उसको कहते हैं sub tropical arid continental climate. पहले तो यही शब्द समझ लेते हैं ये क्या है, और दूसरा शब्द होगा सब ट्रॉपिकल स्टेपी क्लाइमेट। देखो इसके लिए आपको थोड़ा सा क्लाइमेटोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, मेटेओरोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, वहां से आप इन चीजों को समझ पाएंगे कि ये वर्ड क्या है। सबसे पहला वर्ड है सब ट्रॉपिकल। तो सब ट्रॉपिकल का मतलब क्या होता है, देखो ये मान लो ये है पृथ्वी, पृथ्वी अपने अक्ष पर थोड़ी सी झुकी हुई है, 23.5 डिग्री का टिल्ट है, झुकाव है। इसकी वजह से धरती के ऊपर सूर्य की किरण कभी भी सीधी नहीं पड़ती, मतलब तिरछी आती हैं कहीं कहीं पर। और ये जो एरिया है 23.5 ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के बीच में हमेशा ही जो सूर्य की किरण है वो इसी के बीच में 90 डिग्री एंगल बनाती है, सीधी गिरती है। तो ये जो एरिया है यहाँ पे साल भर गर्मी रहती है, पूरा गर्म रहता है, क्योंकि साल भर सूर्य की किरणें इधर उधर घूम रही है। ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपको पता होगा भारत से गुजरती है, इस एरिया को कहते हैं उष्णकटिबंध, मतलब ट्रॉपिकल जोन, सबसे गर्म एरिया है पूरी धरती का ये। इस ट्रॉपिकल जोन के बिल्कुल पास वाला एरिया ये लगा लो साढ़े तेईस डिग्री से 23.5 नॉर्थ से 23.5 साउथ तक जो एरिया है उसको कहते हैं उष्णकटिबंध। उष्ण का मतलब होता है गर्म, ये जो कटिबंध है ये गर्म है। और इस उष्ण के बिल्कुल पास वाले लगभग साढ़े तेईस से तीस पैंतीस डिग्री तक के एरिया भी गर्म रहते हैं, तो इसीलिए इसको कह देते हैं सब ट्रॉपिकल, मतलब गर्मी के बिल्कुल पास वाला एरिया। तो हरियाणा जो पड़ता है वो इस एरिया में, क्योंकि हरियाणा के जो लेटीट्यूड है आपको पता होगा 27 डिग्री से 30 डिग्री नॉर्थ तक फैले हुए हैं, और ये भी नंबर 30 डिग्री के बीच में आता है। इसके बाद तो पहला शब्द हो गया सब ट्रॉपिकल, मतलब उष्ण, मतलब गर्म के बिल्कुल पास वाला एरिया है। एरिड का मतलब क्या होता है? एरिड का मतलब होता है शुष्क। तो ऐसी जगह है जहां पर बारिश लगभग 100 सेंटीमीटर से कम होती हो, ऐसी जगह को एरिड एरिया कहा जाता है। कॉन्टिनेंटल क्या होता है? जैसे मान लो ये है भारत, अपना प्यारा भारत, अगर कोई चीज समुंदर के नजदीक है, जैसे ये शहर मुंबई, ये महाराष्ट्र नाम का राज्य है, तो अगर कोई राज्य है, कोई भी जमीन, कोई भी देश अगर कोई पड़ता है जो समुंदर के नजदीक पड़ता है, तो समुंदर की जब हवाएं चलती हैं, ठीक है, सी ब्रीज चलती हैं या लैंड ब्रीज चलती है, तो उनसे क्या होता है, वहां की क्लाइमेट पे इफेक्ट पड़ता है। लेकिन जो एरिया समुंदर से दूर होता है वहां पे समुंदर के पानी का कोई इफेक्ट नहीं आता, तो उस एरिया को कहते हैं कॉन्टिनेंटल। तो हरियाणा जो है वो क्योंकि समुद्र से काफी दूर है, तो हरियाणा का कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट है, मतलब जब गर्मी होगी तो गर्मी होनी चाहिए, लेकिन समुद्र के पानी की वजह से गर्मी नहीं होती समुद्र के नजदीक। लेकिन जो चीज समुद्र से दूर है उसका इफेक्ट नहीं पड़ रहा पानी का, तो इस वजह से हरियाणा की जो क्लाइमेट है वो दूर होने की वजह से कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट मानी जाती है। इसके बाद सब ट्रॉपिकल स्टेपी, एक घास का नाम होता है, ये ट्रॉपिकल मतलब सब ट्रॉपिकल तो है ही हम, और घास का नाम है स्टेपी। घास के मैदान है दुनिया में अलग अलग, प्रेरीज, पंपास, ठीक है, डाउन्स, इन सब चीजों के नाम से जाने जाते हैं। तो हरियाणा को क्लाइमेट के हिसाब से उन्होंने बांटा हुआ है बेसिकली दो हिस्सों में। पर आप देखेंगे जैसे हरियाणा में यहाँ जो एरिया है ये सब ट्रॉपिकल, यहाँ पे बारिश थोड़ी ज्यादा होती है 100 सेंटीमीटर से, तो इस एरिया को हम एरिड नहीं कह सकते, इसको हम कहेंगे ह्यूमिड, मतलब ये है सब ट्रॉपिकल ह्यूमिड, ठीक है। बीच का सारा जो एरिया है ये सारा एरिया पड़ता है जो अलग अलग दो हिस्सों में बांटा हुआ है, एक तो स्टेपी वाला जहां पे घास के मैदान पाए जा सके या गेहूं की खेती ज्यादा होती हो, और दूसरा हो सकता है सब ट्रॉपिकल एरिड। लेकिन जो ये साउथ का हिस्सा है यहाँ पे भी हरियाणा में बहुत कम बारिश होती है, और अगर कहीं पे बारिश लगभग 30 सेंटीमीटर 50 सेंटीमीटर से नीचे चली जाए वहां पे कहते हैं वो तो अति शुष्क है, बिल्कुल सेमी एरिड कह देते हैं। तो ये जो एरिया है ये हरियाणा का हो सकता है सेमी एरिड। तो हम हरियाणा की जलवायु व्लादिमीर के हिसाब से तो दो हिस्सों में बटी हुई है, लेकिन अगर हम देखें तो हरियाणा में दो जगह ऐसी हैं जहां पे वो एग्जैक्टली मतलब काम नहीं करती, तो उनको भी हम अलग अलग मान सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस हिस्से में ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल के साथ साथ ह्यूमिड थोड़ा सा बारिश ज्यादा होती है, और यहाँ पे सेमी एरिड अति शुष्क एरिया पाया जाता है। इसके बाद हम बात करें हरियाणा में मेनली चार सीजन पाए जाते हैं। सबसे पहला जो सीजन है वो है गर्मी का। तो गर्मी का जो ऋतु है वो अप्रैल से जून तक रहती है। इसके बाद भारत में मानसून आती है, तो हरियाणा को भी मानसून के द्वारा बारिश प्राप्त होती है, जो हरियाणा तक पहुंचती है लगभग जुलाई से शुरू होती है और सितंबर तक लगभग 30 से 40 दिन, 25 से 40 दिन लगा लो आप, हरियाणा में बारिश होती है साउथ वेस्ट मानसून की वजह से। इस साउथ वेस्ट मानसून की वजह से हरियाणा में कहीं कहीं तो 30 सेंटीमीटर और कहीं कहीं 110 सेंटीमीटर तक बारिश देखने को मिलती है। इसके बाद मानसून वापस लौटता है, इसको कहते हैं पोस्ट मानसून सीजन। इसके इस टाइम को कहते हैं सितंबर से लेकर और मिड अक्टूबर। तो सितंबर मिड से शुरू हुआ था, तो सितंबर मिड से लेकर और अक्टूबर तक के एरिया को कहते हैं पोस्ट मानसून सीजन। इसके बाद सर्दियों का मौसम शुरू होता है, तो नवंबर से मार्च तक हरियाणा में सर्दियां रहती हैं।
हरियाणा को जो सर्दियों में बारिश प्राप्त होती है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कहते हैं, मतलब पश्चिमी विक्षोभ होता है। अब इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि पहले आप इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी को थोड़ा अच्छे से स्टडी करो, उसके बाद हरियाणा को पढ़ना, ताकि आप उन चीज़ों को, उन शब्दों को समझ पाएं जो मैं शब्द यहाँ पे बोल रहा हूँ, या हरियाणा जीके की कोई भी किताब आप पढ़ेंगे वहाँ पे वे शब्द मिलेंगे, उन शब्दों को आप आराम से समझ पाएंगे। हरियाणा का जो सबसे गर्म शहर है वो हिसार माना जाता है। हरियाणा में जो एवरेज रेनफॉल है वो 45 से 55 सेंटीमीटर तक पाया जाता है। छछरौली नाम की जगह है यमुनानगर में, जो हरियाणा की सबसे ज्यादा वर्षा प्राप्त करने वाली जगह है, जिसको हरियाणा का चेरापूंजी, अब क्योंकि अब तो पहले चेरापूंजी फेमस था, अब तो मानसी नाम को ही जाने लग गए लोग, तो मानसी नाम भी कह सकते हैं हरियाणा का। इसके बाद हम बात करने वाले हैं अपनी दूसरी डिस्ट्रिक्ट के बारे में, जिसका नाम है अम्बाला। अम्बाला नाम की जो डिस्ट्रिक्ट है उसके बारे में हम देखते हैं, ये है हरियाणा अम्बाला का मैप। अम्बाला जब आप देखेंगे तो मैप में यहाँ मिलेगा। इंपॉर्टेंट Information की बात करें तो अम्बाला को साइंस सिटी, क्योंकि बहुत ज़्यादा साइंस के इक्विपमेंट बनते हैं, मिक्सी बहुत ज़्यादा बनती हैं, और अम्बाला शहर, अम्बाला कैंट और अम्बाला सिटी दोनों बहुत नज़दीक शहर हैं, तो ट्विन सिटी, जुड़वा शहर के रूप में भी अम्बाला को जाना जाता है। इसका जो नाम है अम्बाला का वो पड़ा था माँ अम्बा के नाम से भी माना जाता है, आम्बों की अधिकता के कारण भी माना जाता है, और अम्बा नाम का राजपूत होता था उसने इसकी स्थापना की थी, ऐसा माना जाता है, शायद उसकी वजह से भी इसको अम्बाला कहते हैं। तो अलग-अलग मत हैं कि भाई अम्बाला को अम्बाला क्यों कहते हैं। इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट तहसील है वो है अम्बाला कैंट, अम्बाला बराड़ा और नारायणगढ़ नाम की इंपॉर्टेंट तहसील पाई जाती है। अम्बाला के अंतर्गत चार लेजिस्लेटिव सीटें हैं, विधानसभा की सीटें आती हैं। पहली सीट है नारायणगढ़, उसके बाद सीट है अम्बाला कैंट, उसके बाद सीट है अम्बाला सिटी, और फिर मुलाना है, ये रिजर्व्ड सीट है एससी कैटेगरी के लिए। इतिहास की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि अम्बाला के अंदर महाक्षत्रप, जैसे जब भारत था तो भारत के अंदर बहुत सारे विदेशी मतलब आए थे, उन्होंने भारत पे कब्जा कर लिया था, तो विदेशियों में एक राजा था महाक्षत्रप, ऐसे एक राजा था गोंडो फर्नीचर, नाम से भी नहीं लग रहा होगा भारत के हैं। इन राजाओं के इंडो पार्थियन राजा कहते हैं इनको, इन राजाओं के कुछ सिक्के हमें मिले हैं अम्बाला और नारायणगढ़ नाम की जगह से। ऐसे ही कुषाणों की ईंटें हमें मिलती हैं, जो पता चलता है कि कुषाण वंश, जैसे भाई कनिष्क नाम का नाम, राजा का नाम सुना होगा आपने, तो कनिष्क भी एक बहुत इंपॉर्टेंट राजा था, तो कुषाणों की ईंटों से पता चलता है कि ये हरियाणा में मतलब राज करते रहे होंगे। इसके बाद महरौली नाम का जो पिलर है, महरौली का लोह स्तंभ, जिसको चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने गड़वाया था, आज तक उसको जंग नहीं लगा, लोहे का है, उससे भी पता चलता है कि भाई हरियाणा पे गुप्त साम्राज्य का शासन रहा होगा। साथ ही समुद्रगुप्त के एम्पायर वगैरह के लिए सिक्के भी हमें मिलते हैं। इसके बाद सातवीं शताब्दी में श्रीकांत नाम, श्रीकंठ, श्रीकंठ नाम का जनपद था जो पुष्यभूति नाम की डायनेस्टी थी, उसके से पता चलता है कि पुष्यभूति जो वंश होता था जिसका राजा था हर्षवर्धन, उन्होंने भी यहाँ पे शासन किया हुआ है और हवेन सांग ने भी अपनी पुस्तक में इसका जिक्र किया हुआ है। और अगर बात करें तो गजनवी के आक्रमण के पश्चात चौहानों ने इस पर कब्जा कर लिया था। एक टोपरा नाम का पिलर है जिससे प्रूफ पता चलता है कि चौहान यहाँ पे शासन कर चुके हैं। इसके बाद आईने अकबरी, अकबर की जो जीवन गाथा है उसके अंदर भी अम्बाला को बताया गया कि अम्बाला सरहिंद जो है उस सूबे का, दिल्ली सूबे का सरहिंद नाम की जगह थी, वहां पे इसके अंदर इंक्लूड होता था अम्बाला। अम्बाला कैंट जो है वो पहले करनाल में स्थापित किया था, बाद में फिर इसको अम्बाला में एक महामारी फैल गई थी, मतलब करनाल के अंदर, उस महामारी की वजह से ऐसा माना जाता कि करनाल से अम्बाला शिफ्ट किया। तो अम्बाला एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया था जब अम्बाला की, मतलब अम्बाला के अंतर्गत अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, वहां पे अम्बाला के फौजियों ने, अम्बाला कैंट के सिपाहियों ने आक्रमण वगैरह किया था। तो उस समय पे मतलब जो हम ब्रिटिश सरकार था उसके खिलाफ काफी बड़ा विद्रोह यहाँ से देखा गया। इसके बाद एक सिपाही था श्याम सिंह, उसने इंफॉर्मेशन बता दी थी कि भाई ऐसे ऐसे विद्रोह करने वाले हैं, थोड़ा सा उससे भी अंग्रेज संभल गए, अदरवाइज तो कहीं ना कहीं ये था कि हम उनको देश से शायद उस समय निकाल पाते, अगर ऐसा नहीं होता कि कोई वो बातें ना पहुंचाता उन तक। तो और इम्पोर्टेंट रोल प्ले अम्बाला ने किया है भारत के जितने भी मतलब नेशनल मूवमेंट हुए हैं, राष्ट्रीय आंदोलन हुए हैं, उन्होंने में भी आप देखेंगे, क्विट इंडिया मूवमेंट देखो या कोई भी देखो, वहां पे भी आप देखेंगे कि अम्बाला ने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। पनखोड़ा साहिब गुरुद्वारा है अम्बाला के अंदर। तो इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो अम्बाला के अंदर घूमने के लिए हैं, तो श्री गुरु जो थे, आठवें गुरु थे सिखों के, जिनका नाम था हरकृष्ण साहिब, वे दिल्ली जा रहे थे, तो कुछ समय उन्होंने यहाँ पे विश्राम किया था। उसके बाद उन्हीं की याद में पनखोड़ा साहिब नाम का गुरुद्वारा बना हुआ है। ये इसका चित्र है, बहुत ही सुंदर गुरुद्वारा दिखने को मिलता है। इसके बाद आप देखेंगे जो अम्बाला का नाम है वो अंबिका माता के नाम पे है, तो अंबिका टेम्पल यहाँ पे पाया जाता है। जो ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने जब अपना अज्ञातवास के लिए जा रहे थे तब यहाँ पे अम्बा, अंबिके, अम्बाली के नाम की जो हमारी माता हिंदू देवी है उनके नाम से यहाँ पे मंदिर बनवाया था। इसके बाद आप देखेंगे तो नौ गज की, नौ गज पीर की एक दरगाह है यहाँ पे। ऐसा माना जाता है वो जो पीर थे वो नौ गज की दरगाह बनाई हुई उनकी, और यहाँ पे घड़ियां चढ़ती हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मानी जाती है। अम्बाला में एक चर्च था जिसका नाम था सेंट पॉल्स चर्च। जब 1965 में भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ तो इस सेंट पॉल्स चर्च काफी क्षतिग्रस्त हो गया था, तो ये सेंट पॉल्स चर्च भी अम्बाला के अंदर मिलता है देखने को। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया है। अगर आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक मिलती रहे। Thank you.